Hello friends, welcome to time to time study. इस वीडियो में हम लोग फिर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। कल का क्लास नौ बजे नहीं हो पाया था ऑनलाइन, तो कल का क्लास आज मैं आप लोग को प्रोवाइड कर रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो पसंद आता लाइक करें। और आप यदि पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से हमें जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेतृत्व का कार्य है। नेतृत्व का कार्य क्या है? पहले तो बात कि नेतृत्व होता क्या है। किसी चीज़ का पूर्वानुमान लगाना एक नेतृत्व भरी काम होती है। जैसे कि हमें काम करना है तो उसके पहले एक सोच डेवलप करना या फिर कार्य का उद्देश्य क्या है वो भी एक नेतृत्व के अनुसार आता है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि आंसर क्या है। तो नेतृत्व का कार्य, कार्य योजना बनाना है, कार्य उद्देश्य निर्धारण करना है, छात्र समस्याओं का अध्ययन तथा निराकरण करना है, उपरोक्त सभी। तो जो इसका जो आंसर होगा दोस्तों ये होगा ऑप्शन नंबर डी, दोनों। कार्य योजना बनाना भी एक नेतृत्व का कार्य मतलब होता है। आ, कार्य उद्देश्य, यदि आपके पास उद्देश्य नहीं होगा क्योंकि वो कार्य से पहले ही आया तो वो भी एक नेतृत्व का काम करता है। छात्र समस्या का अध्ययन एवं निराकरण यदि करना है तो वह भी एक नेतृत्व भरी काम होती है। ये शिक्षक के द्वारा किया जाता है। सी नंबर जो है ये शिक्षक या अभिभावकों के द्वारा एक लयबद्ध तरीके से किया जाता है। तो हमारा जो आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी होगा, ठीक है ना। दूसरा देखते हैं, स्कूल में अधिकतर छात्र शिक्षकों में अपने छात्रों के प्रति किसका सर्वाधिक आभार पाया जाता है? अभाव होगा दोस्तों, आभार नहीं होगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको मिस्टेक कर दिया हूँ तो आप इसको सुधार लें। ये सर्वाधिक जो है दोस्तों वो अभाव जो है क्या पाया जाता है? स्नेह का, क्रोध का, दोषारोपण का, घृणा का। तो जो इसका आंसर होगा दोस्तों, आप लोग इसका आंसर आसानी से कर सकते हैं कि शिक्षक में जो है दोस्तों कौन सा गुण नहीं होना चाहिए। चलो स्नेह तो होता ही है, क्रोध भी होता है। टीचर को बहुत मतलब देखे हैं कि क्रोध नहीं रखेगा तो बच्चा अनुशासन में नहीं रहेगा। दोषारोपण भी होता है, लेकिन जो है दोस्तों वो अभाव पाया जाता है हमेशा घृणा का, क्योंकि वो घृणा नहीं कर सकता। यदि वो घृणा में घिर जाएगा तो वो बच्चे को पढ़ा नहीं पाएगा। एक घृणा एक अलग कहें तो संवेग होती है। मैं इसका क्लास लूँगा और जब मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा तो आप इसको डिटेल में पढ़ना और आप उसमें जान पाएंगे कि घृणा क्या चीज़ होती है, स्नेह, क्रोध और दोषारोपण क्या होता है। ये सारी चीज़ को मैं आगे के क्लास में ज़रूर बताऊंगा। और एक और जानकारी है कि यदि आप पीछे के क्लास नहीं देखे हैं, थ्योरी क्लास आपने नहीं देखा है, तो आप जाएं प्लेलिस्ट में, वहाँ JTET का प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आप जाकर उसको ज्वाइन करें और वहाँ पे जितने भी क्लासेस हैं आप उसको ज़रूर देखें, तो आपको ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो कहीं ना कहीं हल्का लगेगा, समझने में आसानी होगी। तीसरा नंबर देखते हैं दोस्तों, प्रभावी नेतृत्व का गुण है। प्रभावी नेतृत्व मतलब सबसे ज़्यादा जो है वो प्रभावी को हम कह सकते हैं शक्तिशाली। गुण कौन सा है दोस्तों? शारीरिक गुण, आत्मविश्वास गुण, सामाजिकता का गुण या यह सभी। तो जो इसका आंसर होगा दोस्तों, ये तो सारे लग रहे हैं, तो इसका आंसर जो होगा वो डी नंबर करेक्ट आंसर होगा, ठीक ना। नेता के आवश्यक तत्व है दोस्तों, ये मैंने क्लास जो है ये क्वेश्चन मैंने पिछले क्लास में लिया था, तो देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुई है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों कि नेता का आवश्यक तत्व कितने हैं दोस्तों, तो ये है तीन, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, नेतृत्व की आवश्यकता होती है। अब बताएं कि यहाँ पे आप क्वेश्चन देखे होंगे, एक तो नेतृत्व के बारे में बता रहा था कि नेतृत्व का कार्य क्या है। जब आप नेतृत्व के कार्य को समझ रहे हैं तो आपको ये आंसर देने में आसानी होगी कि नेतृत्व की आवश्यकता क्या होती है। समन्वय करने में, क्रियान्वयन करने में, प्रतिनिधित्व करने में या उपयुक्त सभी। तो जो इसका आंसर है दोस्तों, इसका होगा आंसर नंबर डी, उपयुक्त सभी। समन्वय करने में, क्रियान्वयन करने में और प्रतिनिधित्व करने में इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इसका आंसर जो होगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। एक प्रभावी शिक्षक वह है जो कर सकता है, क्या कर सकता है भाई? कक्षा पर नियंत्रण कर सकता है, कम समय में अधिक सूचना देना या विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना, दत्त कार्य को ध्यानपूर्वक जांचना। तो वो क्या कर सकता है दोस्तों? तो इसका आंसर आपका जो होगा वो होगा सी नंबर, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना, ठीक है ना। स्कूल की मतलब इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि स्कूल की शिक्षा की गुणवत्ता विशेष रूप से निर्भर करती है, ठीक है ना। स्कूल का जो शिक्षा है वो किस विशेष पर जो है वो गुण रखता है या फिर उसका गुण जो है वो विशेष रूप से किस पर निर्भर करता है। बुनियादी ढांचा सुविधा पर करता है, वित्त प्रबंधन पर करता है, अंतर्राष्ट्रीय समर्थन पर करता है या शिक्षक शिक्षा की गुणवत्ता पर करता है। तो जो इसका आंसर है दोस्तों वह होगा ऑप्शन नंबर डी, शिक्षक और शिक्षा की गुणवत्ता पर। ये सारे नहीं हो गया क्योंकि बुनियादी ढांचा हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वित्त आपके पास फाइनेंशियल सपोर्ट हो या ना हो उससे क्या होता है कि गुणवत्ता पर उसकी नहीं आता आपको मतलब। और ये जो है अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल मामले पर पढ़ाई तो छोटे बच्चों को क्या होगा, तो आप समझ रहे हैं।
तो जो इसका आंसर होगा वो होगा शिक्षा, शिक्षक शिक्षा की गुणवत्ता, क्योंकि यही एक चीज़ है जो गुण के लिए अवधारणा सही बढ़ती है, या फिर कहें तो यह क्वेश्चन के हित में ये आंसर जो है वो जाता है। तुम्हारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एक शिक्षक के पास होना चाहिए, भाई क्या होना चाहिए? अपने विषय का ज्ञान होना चाहिए, ये तो होना ही चाहिए। शिक्षक शिक्षण पद्धति का ज्ञान होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। छात्रों के विषय में ज्ञान होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। तो हमारा जो आंसर है दोस्तों वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि शिक्षक यदि अपने विषय जो वो पढ़ाएगा उस पर उसका कमांड नहीं होगा तो वो बच्चों को क्या पढ़ाएगा, समझ रहे हैं ना। और शिक्षण पद्धति यदि उसको बहुत सारा ज्ञान है और बहुत सारी चीज़ों को वो पढ़ाए लेकिन पढ़ाने ही नहीं जानता तो वो क्या पढ़ाएगा। छात्रों के विषय में, तो छात्रों के विषय में यदि हम छात्रों से अच्छे तरह से संप्रेषण ना बना पाए तो वो छात्र क्या पढ़ पाएगा। तो हमारा जो आंसर है दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी होगा, कि सभी गुण होने चाहिए तभी वो शिक्षक, मतलब कहने का मतलब है कि अच्छा शिक्षक हो सकता है। नौ नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण योजना का मुख्य बिंदु है? प्रधानाध्यापक, शिक्षक, विद्यार्थी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर है दोस्तों, मुख्य बिंदु जो होती है वो विद्यार्थी होता है, क्योंकि मुख्य बिंदु विद्यार्थी है, क्योंकि सारे काम विद्यार्थी के लिए ही और बच्चों के लिए ही किया जाता है। तो मुख्य बिंदु जो है दोस्तों वो विद्यार्थी हो जाएगा। खाली स्थान प्रक्रिया द्वारा शिक्षक निकट रूप से जुड़े होते हैं, अध्ययन, अधिगम, मूल्यांकन, निरीक्षण। तो जो इसका आंसर है दोस्तों, इसका होगा अधिगम। सिखाने से, सीखने से जो है उसका सबसे ज़्यादा जुड़ाव होता है, ठीक है ना। ग्यारह नंबर देखते हैं, बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है। बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है किसमें? व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में, उपयुक्त सभी में। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी में होगा दोस्तों, क्योंकि संवेगात्मक जैसे कि यहाँ पे दिया गया है। अब मैं क्यों आपको बोला कि प्लेलिस्ट में जाना है, क्योंकि देखिए संवेगात्मक है तो हम हमने मैंने जो है क्लास लिया है संवेगात्मक पे, तो आप संवेग क्या होता है या क्रियात्मक संवेग क्या होता है तो आप उसके बारे में वहाँ पढ़ सकते हैं। आप वहाँ पे जाएं और क्लास को ज़रूर ज्वाइन करें दोस्तों। मेरा ये हम्बल रिक्वेस्ट है या फिर मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप वो क्लास को देखें, तभी आप इस चीज़ को समझ पाएंगे, ठीक है ना। जिसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन सा कौशल भावनात्मक बुद्धि से संबंध नहीं है? मतलब कि कौन सा कौशल जो है वो भावात्मक बुद्धि से संबंध नहीं रखता है।
भावनाओं की आलोचना, कक्षा साथियों के साथ मित्रता पूर्ण व्यवहार, भावनाओं के प्रति जागरूकता, भावनाओं का प्रबंधन। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भावनाओं का आलोचना, ठीक है ना। तेरह नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से संवेगात्मक विशेषता किस अवस्था की है? तो इसका आंसर जो है दोस्तों, ये इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, किशोरावस्था, क्योंकि विशेषता जो है किस आ, सबसे ज़्यादा जो है विचलन जो होती है दोस्तों वो किशोरावस्था में ही होती है, इसलिए इसका आंसर जो होगा दोस्तों वो किशोरावस्था होगा। संवेगात्मक विशेषताएं जो है किस अवस्था की होती है तो किशोरावस्था की होती है। आगे बढ़ते हैं, संवेग के मनोविज्ञान में निम्नलिखित में से किस तथ्य पर सबसे कम ध्यान दिया गया है? संवेग विषयनिष्ठ भावना है और यह अलग-अलग व्यक्तियों में अलग-अलग होती है। बी नंबर, संवेग न केवल व्यक्तिगत शिक्षार्थी में बिल्कुल पूरी कक्षा में भी उत्पन्न होती है। संवेग उत्तेजना और संज्ञानात्मक व्याख्या की जटिल पैटर्न होती है। डी नंबर, संवेगात्मक प्रक्रिया में शारीरिक के साथ-साथ मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया शामिल होती है। तो हमारा जो इसमें आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर बी होगा। संवेग न केवल व्यक्तित्व व्यक्ति शिक्षार्थियों में बिल्कुल पूरी कक्षा में भी उत्पन्न होता है, ठीक है ना। पंद्रह नंबर, संवेग क्या है? जैसे कि यहाँ पे संवेग के बारे में देखें तो यहाँ पे संवेग, मैंने संवेग पे भी क्लास में बार बार कह रहा हूँ कि आप उस क्लास को ज्वाइन करें, संवेग के बारे में आप लोग पढ़ें। मैंने सारा क्लास को उसमें लिया हुआ है, मोटा मोटी मैंने सारा कुछ उसमें ब्रीफली बताया और बहुत ही सहज भाषा में बताया है, आपको कहीं दिक्कत नहीं होगी। आप वहाँ पे क्लास लें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही आप कुछ मैं अपलोड करता हूँ तो वो आपके पास तुरंत पहुँचे, ठीक है ना। तो संवेग क्या है? प्यार व स्नेह, क्रोध व भय, उत्तेजना व भावों का परिवर्तन। तो हमारे अंदाज से तो लग रहा है कि ये तो सारा है, क्योंकि प्यार और स्नेह जो है वो क्रोध है, लेकिन इसका जो आंसर है आप लोग डी मारिएगा तो इसका आंसर जो है सही उत्तर जो होगा दोस्तों ये होगा सी नंबर, क्योंकि संवेग जो है वो उत्तेजना या भावों में परिवर्तन होता है, उसी को संवेग कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन और उसी के बारे में सत्य नहीं है? ठीक है, रुचियां जन्मजाता और अर्जित, जन्मजात और अर्जित दोनों होती है। रुचियां समय के अनुसार बदलती रहती है। रुचियां जो है वो अयोग्यताओं और अभिक्षमताओं से संबंधित नहीं होती। रुचियां बहिर् में आकर्षण एवं विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो रुचियां हैं वो बहिर् में आकर्षण और विकर्षण के प्रतिबिंब नहीं है, ठीक है ना। सत्रह नंबर, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करता है, धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंध में या फिर विद्यालय में। आप बताएं इसका आंसर क्या होगा। मैं आपको टाइम दे रहा हूं, आप comment करें। इसका आंसर मैं बताता हूं, इसका आंसर अब ऑप्शन नंबर डी होगा। तो आप इसका आंसर ज़रूर हमको comment में करें। और आगे बढ़ते हैं, अठारह नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से जो है वो सर्वोत्तम कथन कौन सा है। एक अच्छा अध्यापक के बारे में पूछा जा रहा है, तो ए नंबर अध्यापन जो है के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करना करता है, या फिर सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है, या विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। तो इसका आंसर जो है दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर सी, विद्यार्थियों को संवेदन सॉरी विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है, क्योंकि शिक्षण जो है वो अध्यापक इसी तत्व पे कार्य करता है। और आते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन में, बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है वो 2019 के लिए लागू है। वो कौन से वर्ष के छात्रा छात्रों के लिए है या बच्चों के लिए है। इसका आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन नंबर ए, छः से चौदह वर्ष की छात्रों के लिए अधिनियम 2009 के तहत जो है वो शिक्षा का अधिकार को लागू किया गया है। आप इसको याद रखें। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये भी वी आई क्वेश्चन है दोस्तों, हम लोग इसको कहते हैं वी वी आई क्वेश्चन, तो आप इसको ज़रूर याद रखें। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार बच्चों का किस विशिष्ट कक्षा में प्रवेश किसी विशिष्ट कक्षा में प्रवेश का अधिकार होता है, तो बालक की योग्यता को लेकर, बालक की उम्र को लेकर, बालक की सामाजिक आर्थिक स्तर को लेकर या माता-पिता की शिक्षा को लेकर। तो इसका जो आंसर है दोस्तों आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बालक की उम्र को लेकर, ठीक है ना। तो आज का जो क्लास था दोस्तों इतना ही। आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर करें, मतलब एस प्लस एस, एस का होल स्क्वायर आप ज़रूर करें, ठीक ना। ये थोड़ी मजाक हो गई। खैर, आप यदि पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जा सकते हैं, ठीक ना। Thank you for listening, God bless you all.